आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा आज का प्रश्न है, न्यूरॉन का नामांकित चित्र बनाइए। तो आइए इसे उत्तर की सहायता से समझ लेते हैं। उत्तर तो देखिए, यह है तंत्रिका कोशिका तंत्रिका कोशिका या फिर न्यूरॉन का चित्र। अब हम इसको समझकर इसका नामांकन करेंगे। तो देखिए, सबसे पहला भाग जो होता है इसका वह होता है कोशिका काय। क्या होता है? कोशिका काय। तो देखिए, यह कोशिका काय क्या होता है? यह तंत्रिका कोशिका का मुख्य, तंत्रिका कोशिका का मुख्य भाग होता है। तो देखिए, चित्र में यह जो भाग दिख रहा है, यह जो भाग है, यह क्या कहलाता है? कोशिका काय कहलाता है। और देखिए, कोशिका काय के मध्य में, कोशिका काय के बिल्कुल मध्य में एक बड़ा केंद्रक पाया जाता है। क्या पाया जाता है? केंद्रक पाया जाता है। तो देखिए कि ये जो कोशिका काय है, इसके मध्य में यह गोल आकार का क्या पाया जाता है? गोलाकार केंद्रक पाया जाता है। फिर देखिए, इस कोशिका काय से क्या होते हैं? अनेक प्रवर्ध की समान संरचनाएं निकली होती है। अनेक प्रवर्ध की समान क्या है? संरचनाएं निकली होती है। इन प्रवर्धों को क्या कहा जाता है? वक्षिकाएं या ध्रुमिकाएं, ध्रुमिका या फिर क्या कहा जाता है? डेंड्रॉइड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डेंड्रॉइड, डेंड्रॉइड कहा जाता है। तो देखिए, यह जो कोशिका काय के अंत में यह जो अनेक प्रवर्ध समान संरचनाएं निकली हुई है, इसे क्या कहते हैं? इसे ध्रुमिका या डेंड्रॉइड कहते हैं। फिर देखिए, कोशिका काय से, कोशिका काय से क्या है? एक बंद, एक बंद, एक बंद, लंबा, लंबा, मोटा, लंबा, मोटा व बेलनाकार प्रवर्ध, बेलनाकार प्रवर्ध, प्रवर्ध निकला होता है, जिसे क्या कहते हैं? तो देखिए, यह जो कोशिका काय से क्या होता है कि एक बेलनाकार मोटा व लंबा व पूरी तरह से बंद क्या है? प्रवर्ध निकला होता है, जिसे क्या कहा जाता है? जिसे तंत्रिकाक्ष, जिसे तंत्रिकाक्ष या फिर एक्सोन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तंत्रिकाक्ष या एक्सोन कहा जाता है। फिर देखिए, एक्सोन के अंत में यह जो सिरे होते हैं, इन सिरों को क्या कहा जाता है? इन्हें तंत्रिका का, तंत्रिका कोशिका का अंतिम सिरे कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तंत्रिका कोशिका के अंतिम सिरे या एक्सोन टर्मिनल कहा जाता है। या क्या कहा जाता है? एक्सोन टर्मिनल, टर्मिनल भी कहा जाता है। तो देखिए, यह था तंत्रिका कोशिका या फिर न्यूरॉन का नामांकित चित्र। तो हमारा प्रश्न यही समाप्त होता है। आशा करती हूँ आपको यह प्रश्न समझ आया हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।